गुड आफरनून फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैंने शेशोलोजी की लेक्चर से शुरू करी थी उसमें हमने बहुत सरे कंसेप्ट पड़े जैसे कि सोसाइटी क्या होती है कम्यूनिटी क्या होती है इसके लावा कल्चर, सोशल स्टार्टिफिकेशन और बहुत सरे हमने कंसेप्ट पड़े तो आप मेरे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर शेशोलोजी की लेक्चर में जाकर आप इन सभी लेक्चर को एक्सेस कर सकते हो इन लेक्चर को देख सकते हो आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही महत्तपुन टॉपिक पड़ेंगे यह वेरी वेरी डेलिवंट इन दस्टड़ी ओफ शेशोलोजी यह एससोशेशन अटोपिक नेम इस एससोशेशन की एससोशेशन क्या होता है एससोशेशन का मेनिम क्या है डेफिनेशन क्या है इसकी मेम इन प्रेक्टरस्टिक्स क्या है तोड़े वेरी डिस्केस अबट ओल इस थिंग्स इन इस वीडियो आप आप वीडियो अच्छी लगे और अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर करना मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना आई दोस्तों शुरुवात करते हैं सबसे पहले इंट्रोड़क्शन के साथ अगर मैं इस टोपिक को इंटोड्यूस करने की बात करूं अगर मैं टोपिक इंट्रोड़क्शन की बात करूं मेरे स्टुडेंस तो भी औल ञों दैट we live in the society हम इस राठेए हो hem society में रहते हैं भी कांट living isolation इंड रसाइट ग्री लिब आपी आपि ही बीटेंस दो लियंक्शन सबहरे सि्नीफ on the people दो नानी थाइन सॉ टीर्म मैं अनी तैम habe just a collection of individual which is made by the individuals for particular purpose for a limited purpose to students क्या होता है association हम सभी society में रहते हैं एक दूसरे के साथ बातचित करते हैं हमारे बहुत सारे purpose होते हैं बहुत सारे aim होते हैं तो इन aims को पूरा करने के लिए जब कुछ लोग आपस में एकठ्थे आ जाते हैं ताकि वो एक ताकि वो अपना एक association बना सके तो उसको हम association बोलते हैं जो कि एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए बनाया जाता है तो सबसे पहले meaning की शुगात करते हैं कि क्या होता है association what is the meaning of association what is the meaning of term association students in simple language we can say that association is this association is group of individual it is group of individual it is group of individual it is group of individual who come who come together who come together in organized manner in an organized manner for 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 achieving achieving some purposes achieving some देखो क्या लिखा मैंने की association is a group of individuals a collection of individuals who come together in an organized manner for achieving a particular purpose association लोगों का समू है जो एकठे आते हैं एकठे आते हैं ओगिनाइस्ट मैंनर में आते हैं पर्टिकुलर रूल्स होते हैं इसके कुछ पर्पस को अच्छीव करने के लिए मेरे स्टूडेंट्स मेरे पास बहुत सरी एक्जैम्पल्स हैं जो एक्सोशेशन के होते हैं सबसे पहले मैं एक्जैम्पल देना चाहूं तो मैं आपको फर्स एक्जैम्पल दे सकता हूं पोलिटिकल पार्टिस पोलिटिकल पार्टिस अगर मैं पुलिटिकल पार्टिस की आते हैं organized manner का मतलब क्या है कि बू लोगों की बीड नहीं है वो लोगों का टाउड नहीं है उनके प्रॉपर रूज़ गुंग पर अपर पर प्रपश है वे अजयाने में यह वे अरुग नहीं नहीं है बेर अर्ग नाइस दैं तो कुछ लोग विल्स मॉगनेंट मैंनल में आते हैं कियों आते हैं सर्कार बनाने के लिए दिए convert पाटीज दिस एससेशियसेन इस इग्जैम्पल ऑफ एक्जैम्पल देखना हूँ आपको रेड युनियन ट्रेड यूनियन स्टुनेंट्स क्या होता है कुछ लोग आपस में आते हैं कठे होकर आते हैं जो आते हैं ट्रेड को रेगुलेर करने के लिए और गिनाइजड मैंनर में इनके अपने रूल्स रेगुलेशन भी होते हैं यह होती है ट्रेड यूनियन क्या होती है ट्रेड य आपा बहुत सारे association होते हैं, for example, देपुमी, हिमाचल association, for example, association for protection of person from COVID-19, for example, association for protection of person from flood, for example, flood relief association, बहुत सारे association हो सकते हैं, ड्रग से बचाने वाले association बनाई जाते हैं, युवा association बनाई जाते हैं, अभी COVID-19 चला हुआ है, आप सभी को पता है, पूरा विशप, करोना, COVID-19 महामारी से ग्रसित है, और यह महामारी हमारी हमारे इंडिया में भी फ्यार हो रही है, तो हमारे इंडिया में लोगडाउन का order किया गया था हमारे ओनरेबर प्राइम मिनिस्टर रेंडर मोदी जी के जरिये, तो जब लोगडाउन लगा था, तो बहुत सारी लोगों ने इकठा होकर association बनाई अपने, बहुत सारी लोगों ने association बना कर यह जो association बने हुए थे, उन्होंने क्या किया, लोगों के घर-घर पहुंचाया जो ग्रीव लोग थे, उनको खाना दिया, उनको खाना दिया ताकि लोगडाउन में जनकी पास पैसा नहीं है, वो भूख के कारण मरे नहीं, बलकि वो सही सलामत रहें, तो उन्हें खाना उनको दिया, this is association, वो सभी association थे लोग, लोगों का group association यह था, जो ने बोगाड़स एक scholar है, उन्हें क्या बोला है, कि association is usually a working together of people to achieve some purpose, क्या बोलते हैं बोगाड़स, कि association basically लोगों का एकठा काम करना है, क्यों एकठा काम करना है, क्यों एकठा काम करना है, ताकि वो कुछ परपस को अचीव कर सकें, कुछ परपस को अचीव कर सकें, हम इस definition को political parties क अगर आपको ये समझ आ गया है, अगर आपको ये समझ आ गया है, तो हम अभी शुरू करेंगे इसकी characteristics, what are the main main features, what are the main main features और characteristics, क्या के characteristics है, क्या के main main features है, students, सबसे पहले, अगर मैं बात करूं, तो association क्या होता है, वो लोगों का समू है, it is a collection of individual, it is collection of, collection of individual, this is first very very important landmark characteristics और feature of the association, association, association लोगों का समू है, अगर लोगों नहीं होंगे तो association नहीं बन सकता, association बनाने के लिए हमें लोग चाहिए, लोग जब होंगे तभी association बनेगा, तो first essentially is that, कि association is basically a collection of individuals, बहुत है लोगों जब इकथा हो जाते हैं, तो उसको association बना, कहा जाएगा, अगर वो organized manner में इकथे होंगे, और उनका particular purpose होगा, अचीव करने का, अगर purpose नहीं होगा तो वो association नहीं माना जाएगा, वो क्या बन जाएगा, वो crowd बन जाएगा, वो bead बन जाएगी, पचास मंदे कठे हो गए कोई परपस नहीं है कोई रूज नहीं है रेगुलेशन नहीं है बस ऐसे कठे हो गए वह बीड होगी वह क्राउड होगा वह एस्सेशन नहीं होगा सबसे पहले श्याइशनल फीचर क्या बनती है हमारी कि क्योलेक्शन ऑफ इंडिवीजुल गूप पीपल कि एस्सेशन क्या है लोगों का ही स्मू है तो अगर मैं दूसरे एसेंशल की बात करों दूसरे एसेंशल फीचर की बात करों तो हम बोल सकते हैं ओर्गनेज्ड मैनेर तो पेला था मारा कोलेक्शन ऑफ इंडिवीजुल यहां ग्रूप ऑफ पीपल जो मर्जी बोलो जैसे आपको ठीक लगें दूसरा है ओर्गनेज्ड मैनल तो देखो स्टूडेंट एक एस्सेशन तभी माना जाता है लोगों का समूह जब वह ओर्गनेज्ड मैनल में हो जब उसका प्रोपर रूपर रूलेशन से वह बना हो इसको हम मानते हैं तो गार्शन मा shortest हैं तो डाइब बहुत बहुत ही हो मतफिक बाते हैं पहली लोगा समूह होता है एस्सेशन और दूसरी वह का समूह जो है वह ओर्गनेज्ड मैनल में होता है अलुऑ अटो मैन में ही समझाया होगा इसका इसन शूह बरनेशन समझे की वह so follow कर ना पड़ेगा बहुतसे बहार नहीं जा सकते मैं इस पहुंगा दो मिनिट में आऊँगा तीसरा बता दता हुआ पहले आपको तीसरा जो है वो क्या है पर्टिकुलर परपस कड बंपता है वो प्रटिकुलर परपस को अचिव रिए बंट अगर हमारा particular purpose नहीं होगा अचीव करने के लिए तो हमारा association भी नहीं होगा वो चीज For example, कुछ लोगों का group है, कुछ लोगों का group है, वो organized manner में है पर वो group बना ही क्यों वो पता ही नहीं है, उसका purpose ही नहीं है कुछ, तो association नहीं होगा तिन्यों चीज़े होंगी तब association बनेगा, लोगों का smooth होना चाहिए, लोगों का group of people, collection of people भी होना चाहिए, organized manner में वो चीज होनी चाहिए, उन लोगों के rules, regulations वो फोलो करें, प्रोपर organized manner में वो smooth हो लोगों का, और उन लोगों का organized हो होने का particular purpose भी होना चाहिए मैं आपको example देता हूँ, देखो, for example, political parties, for example, for example, political parties, political parties एक association होता है, मैं आपको example में बताया था, अब देखो, political parties क्या लोगों का smooth है, बिल्कुल है, बहुत है, लोगों काथे होकर political parties बनाते है, कोई एक बंदा political party नहीं बना सकता, obviously, दूसरा क्या organized manner में होती है, ये पर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्प बी होते हैं को लैक्षन और बिगों भी वह वहोते हैं और क्यestion के होटी है और किरकी स्क्राइब्स होता है जी पर्लांड को होवं बनाने 501 अपनी गवंगोर्मेर मोना सुप्स्टा में आना आना ऑन मों और स्प्रप्रप्स कूलिए होता चाहते हैं अपनी क्या मतलब हुआ first day it is a collection of individual people must be there only then association can be constituted second that particular people must must come in organized manner they must have a particular organization they must have some rules regulation to be followed by the people of that particular association and third one they must have a particular purpose and for achieving that purpose the people come together they must have a particular purpose without that purpose association cannot be made यह आपको समझागे होगा उसके बाद fourth fourth आप लिख सकते हो legal status the association होता है उसका अपना legal status होता है legal status होने का मतलब है एक जो association है उसके अपने rights है उसके duties है जो लीग ऐसो यह घर आगल एसंट के अगेंच काम किया जाता है जो गिवन है ओर तुन इस थसा इसन इन लीह काम करता है तो कोई विरक्तिस अपूरसियों के अगेंच भी केका सरे यह आँवराए मेला डाला के कि दाताई Mais C待 अफ сд homosexual in white些 आट तिपन सब्सक्राइब कॉयें पिर पॉड़ इस इस इसे इस्शिशिशन थे इस इस थे लिव भी आप उसक्राइब और शैज डियोटै इन वृ reckहे लेगा कर शक्रेश करें e अरण बी मं ふो rag tampon वी अनुआ अश्रम पुर्श परही है कं बाल कि दいやampap els Walker शत lip फिस आप एल सकते हो रूस लोष ए मूलेशन कर ऐसो सिंहोता है इसके अपने रूलस होते हैं रिए रोसो तो देलो इसनोड बाव आ geek これ by Gonna'll the member of rijis they cannot do anything which is against the rules by the association एक association के अपने rules होंगे regulation होंगे और कोई भी person जो इसका member है वो ऐसा काम नहीं कर सकता जो association के against हो I hope आपको ये point भी समझा गया होगा कि association के अपने rules and regulation भी होते हैं 6th point 6th point आप ले सकते हो Artificial देखो जो एक association होता है वो Artificial Entity होते है Natural Entity नहीं हूती जब आप society में जन में लेते हो तो association अपने आप नहीं बन जाते नेsalली खुद नहीं बन जाते बनाए जाते हैं They are man-made They are man-made लोग उसको बनाते हैं Lोग association खुद बनाते हैं वो खुद नहीं बन जाते आपने आप what does it mean कि association are not natural they are man-made they are created by the people themselves they are not made automatically they are created by people they are created by individual they are not made automatically association man-made होते है artificial होते है natural नहीं होते है I hope आपको यह point समझा गया होगा सात्मा आप लिए लिख सकते हो कि membership is voluntary member ship is voluntary कि जो एक association होता है उसके membership होती है for voluntarily होती है वो voluntary है आपकी इच्छा है आपने member बढ़ना है यह नहीं बढ़ना है आपसे कोई जब दिस्तिनी कर सकता if you want to become the member of particular association you can become you can get the membership if you do not want no one can force you आप किसी political party के member बढ़ना चाहते हो यह नहीं बढ़ना चाहते हो this depends on your desire no one can force you no one can force you कि आप उसके member बनो तो what does it mean कि एक association की membership लेना voluntary होता है अपने इच्छा भी निर्बर करता है चाहे membership ले यह ना ले उसके अपनी मर्जी है बिल्कुल सा point है हमने seven point cover कर लिए association लोगों का सुमू है association में लोग और में काम करते हैं उनका particular purpose होता है particular purposes very very landmark term purpose के लिए बनता है जैसे flood relief association flood से लोगों को बचाने के लिए Corona relief association को रोना से लोगों को बचाने के लिए जैसे political parties government बनाने के लिए association बनता है चर्च भी अपना purpose होता है बुआ से इसे नहीं के बैस बनते है कि बनते हैं पर्टिकुलर purpose को पर्मोर्ट करने के लिए पर्टिकुलर पर्परस को achieve करने के लिए उनका legal status होता है मतलब केस कर सकती है association और एस्ट्रेशन के ओपर केस्वी नहीं हो जाती एंड लास्ट इस उनकी मेंबर्शिप बोलेंटरी होती है आप एस्टेशन के मेंबर्ड बनो नहीं बनो आपके ओपर डिपेंड करता है नेक्स्ट आप लिख सकते हो डूरेशन डूरेशन इस दिया कितनी होगी तो जो एक सिस्टेशन बनता है वह पर्मनेंट हो सकता है निख स्टैओं बोलाइट भी हो सकता है और टेमप्रेडी भी हो सकता है वह एक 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 इंद प्रमेंट भी हो सकता है टेम इसकते हैं दिखो Πosaurus आंडा न की दूरान क्या हुआ ठोडchnyn के दूरान क्या हुआ था फूरज पूरे इंडिया को लोक डॉइं किया गया था इंडियमें टाला बंदी करी जए इंडिया में लोक डॉइंट मर्लें जीला की लोगों को खाना देने एपे जो ग्रीब लोग थे उन्य तक खाना पुंचाने के लिए जैसे जल्लों खत्म हुआ कोड इसां में फुरो तो गाइट हो सकते हैं लेकिन इससेटं। परमेनेटी होती हैं जो परमेनेटी के लिए बनते हैं वगेंसेश for example political parties Congress party 1885 में बनी थी आज तक exist करती है लगाता exist करती जा रही है इसके member थे पहले वो सभी खत्म हो गए मर गए पर party अभी existence में है वैसे बीच भी party काफी time पहले बनी थी अभी existence में है जो party parties अभी बन रही है तो आगे काफी time तक existence में रहेगी जैसे कि state state बीका association स्टेट भी एक association ही तो है जो ओर्गेनेज में में लोगों का स्मूव होता है परपस क्या है लोगों का बेलफर करना इसलिए बनाया जाता है तो स्टेट हमारा इंडिया कब से बना है और लगर चला हुआ आगे भी रागिव चलता रहेगा तो एस्सेशन टैंप्रेरी भी हो सकते हैं और पर्मानेंट भी हो सकते हैं मैंने आपको एजेंपल दे दिए टैंप्रेरी कहीं पर बाड आ गई फ्लट रिलीफ एस्सेशन बन ग लिख सकते हो इसे लिमीट्ड सिंफ़िकेंस क्या लिख सकते हूद आप गहां हे हें देचा लिमिट्ड ऐलाए माइड Karena अब लेंटर सिगनिफिकेंज को एक ऍसोसेशन का बहुत इस विकांजनकर बोटन सिगनिफिकेंज ज Hee कि लिए बनता है और उसी विएर पर्पर्स arb गण सवी करने के बाद सब्सक्त है जिन रहे कम जाता है। तो यह नहीं नहीं मैं जाता है। उसका पर्पस है कि उसने जो है वो उसने क्या करना इस्टेशन ने उसने गुवर्मेट बनानी है तो गुवर्मेट बनानी का पर्पस तो है बाकि तो कोई पर्पस नहीं है लिम्टल सिंग्निफिकेंस है वह सिंग्निफिकेंस है कि गौर्मेट बनानी है और तो कोई पर्पस कि पर पस्क्थ मोह धस्क्न होते हैं पिस बगता ऑब्स अधिया जाता है ट्रॉए is also in essential element of the association और आप एको आप एकोर फिचर लिख सकते हो आप एकोर फिचर लिख सकते हो यस को को अपरेटिव वोल से लोगों के बीच को एकोरेटिव करने की भावना होती है को अपरेटिव सपीरिट का मतलब क्या है कि वो एक दूसरी की हेल्प करती है कोई और मेंबर होगा हर्याना से जो पूलिट के सपोर्टर होगा वो हर्याना के उस पार्टी के सपोर्टर को सब्सक्राइब बोलने मतलब कि जो association की members होते हैं वो एक दूसरे के साथ मिर के काम करते हैं, एक दूसरे की help करते हैं, cooperation के बीच होता है, this is cooperative spirit, एक ऐसी बावना कि हम एक दूसरे की help करेंगे, students, ये सभी features हैं हमारी association की, हमने आज की video में association का meaning बढ़ा, definition कड़ी, ये सारी features बढ़ी, I am sure, I will understand a lecture well, if you don't understand a lecture well, you can do a comment and leave a comment for me, so that I can know your query and give answer to you, students, if you want notes, you can ask me, you can even leave me a comment, I will definitely assist you, I hope this video will be good, you will definitely get satisfied with this topic, and मेरी वीडियो अच्छे लगी हो, लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बिलकुल ना भूलें, thank you students, thank you very much.